हेलो एवरीवन, तो आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज की इस video में बात करते हैं pregnancy के बारे में। pregnancy होने पर बच्चे को और ख़ुद को स्वस्थ कैसे रखा जाए। माँ बनना हर महिला के जीवन का सबसे खूबसूरत पल होता है। इस दौरान महिलाएं बहुत ज़्यादा शारीरिक और मानसिक बदलाव का सामना करती हैं, जिसके कारण डॉक्टर उन्हें कम से कम शुरुआती बारह सप्ताहों तक संतुलन आहार के सेवन की सलाह देते हैं। एनसीबीआई के अनुसार गर्भवती महिलाओं को प्रतिदिन रोजाना तीन सौ से अधिक कैलोरी की आवश्यकता होती है। pregnancy के दौरान सही केयर और स्वस्थ संतान के जन्म में मददगार साबित हो सकता है। pregnancy में संतुलित आहार का महत्व। pregnancy में संतुलित आहार और पौष्टिक आहार मां और शिशु दोनों को स्वस्थ रखने में मदद करता है। सामान्यतः महिलाओं के मन में गर्भावस्था के संबंध में कुछ सवाल होते हैं, जिनके जवाब हम इस video में देंगे। pregnancy mein kon सी सब्जी नहीं खाना चाहिए? गर्भवती महिला को कौन सा फल खाना चाहिए? pregnancy mein कौन सा फ्रूट नहीं खाना चाहिए? pregnancy में क्या क्या खाना चाहिए? तो ये सब बताएंगे। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। गर्भावस्था में जरूरी पोषक तत्व। गर्भावस्था के दौरान महिलाओं के आहार में कुछ आवश्यक विटामिन या पोषक तत्व जरूर होने चाहिए। इससे भ्रूण और बच्चों का विकास अच्छे से होता है। यदि गर्भवती माँ सभी आवश्यक तत्वों का सेवन करती है तो बच्चों में जन्मजात विकारों का खतरा भी कम हो जाता है। यदि कोई महिला गर्भावस्था के दौरान खान-पान पर ध्यान नहीं देती है तो इसके कारण शिशु को नुकसान हो सकता है। गर्भावस्था में निम्न आवश्यक तत्व जरूर होना चाहिए। Multivitamin, carbohydrate, protein, calcium, iodine, folic acid, iron, ये बहुत ज़रूरी तत्व है। pregnancy में क्या-क्या खाना चाहिए? pregnancy में खाने पीने का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता होती है। रिसर्च में इस बात की पुष्टि हुई है कि स्वस्थ और संतुलित आहार प्रजनन क्षमता को बढ़ाता है और स्वस्थ संतान की प्राप्ति में मदद करता है। आइए विस्तार से जानते हैं pregnancy में क्या खाएं। अधिक फाइबर। pregnancy के दौरान कब्ज की समस्या होना एक आम स्थिति है। इस दौरान अपने पाचन क्रिया को दुरुस्त रखने के लिए उन्हें अपने आहार में फाइबर की मात्रा को बढ़ाना चाहिए, क्योंकि इससे गैस या कब्ज होने की संभावना बहुत कम हो जाती है। हरे पत्तेदार सब्जियां खाएं।
pregnancy के दौरान महिलाओं को अपने आहार में हरी पत्ती वाली सब्जी के सेवन की सलाह दी जाती है। पालक, पत्ता गोभी और ब्रोकली उनके लिए लाभकारी साबित हो सकती है। चलिए अब बात करते हैं pregnancy में कौन सी सब्जी नहीं खाना चाहिए। बैगन, कच्ची सब्जियां और करेला गर्भवती महिलाओं के लिए हानिकारक हो सकते हैं। डेयरी प्रोडक्ट डेयरी प्रोडक्ट गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होते हैं। दूध, छाछ और दही और घी pregnancy के दौरान शिशु के विकास के लिए प्रोटीन और कैल्शियम प्रदान करते हैं। फल और उनके रस का सेवन करें। ताज़े फल और उनका रस pregnancy में माँ और बच्चे दोनों के स्वास्थ्य के लिए लाभकारी साबित होगा। सेब, तरबूज, संतरा, नाशपाती और उसका रस गुणकारी है और स्वस्थ संतान होने में मदद करता है। इससे आपको एक और प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा कि गर्भवती महिलाओं को कौन सा फल खाना चाहिए, लेकिन पपीता, अनानास और अंगूर से गर्भवती महिलाओं को दूरी बनाने की सलाह दी जाती है। सूखा मेवा। pregnancy में ड्राई फ्रूट्स का सेवन बहुत लाभकारी होगा। बादाम, अखरोट और काजू को अपने आहार में शामिल करें क्योंकि यह कई तरह की विटामिन, कैलोरी, फाइबर और ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर होता है। इसकी आवश्यकता माँ और बच्चों दोनों को होती है। अंडे खाएं। अंडा एक पोषक आहार में अंडे में protein, biotin, cholesterol, vitamin D और एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा अधिक होती है, जो एक प्रेग्नेंट महिला के लिए बहुत आवश्यक है। इस video में दी गई जानकारी एक सामान्य जानकारी है। pregnancy के संबंध में किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी वीडियो देखने के लिए thanks for watching my video.